जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को गुड़ी पड़वा का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन हिंदू नव वर्ष की भी शुरुआत होती है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि गुड़ी पड़वा साल 2022 में कब मनाया जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि गुड़ी पड़वा का क्या महत्व है और इसकी पूजा विधि क्या है, साथ ही इसकी पौराणिक कथा क्या है ये भी बताऊंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में गुड़ी पड़वा के पर्व का विशेष महत्व होता है। गुड़ी का अर्थ है ध्वज यानी झंडा और पड़वा यानी प्रतिपदा तिथि को कहा जाता है। मान्यता है कि इसी दिन ब्रह्मा जी ने सृष्टि का निर्माण किया था। ये पर्व आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में उगादी और महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा के नाम से धूमधाम से मनाया जाता है। दोस्तों, इसी दिन से चैत्र नवरात्रि की भी शुरुआत हो जाती है और सतयुग की भी शुरुआत इसी दिन से हुई थी। पौराणिक कथाओं के अनुसार चैत्र नवरात्रि के पहले दिन आदि शक्ति प्रकट हुई थी। भारतीय कैलेंडर के अनुसार चैत्र का महीना साल का पहला महीना होता है। दोस्तों, गुड़ी पड़वा के दिन लोग अपने घरों की सफाई करके रंगोली और तोरण बनाकर सजाते हैं। घर के आगे एक गुड़ी यानी झंडा रखा जाता है। इसके अलावा एक बर्तन पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर उस पर रेशम का कपड़ा लपेटकर उसे रखा जाता है। चलिए अब हम जान लेते हैं कि गुड़ी पड़वा साल 2022 में कब मनाया जाएगा। तो दोस्तों, गुड़ी पड़वा का पर्व 2 अप्रैल 2022 दिन शनिवार को मनाया जाएगा और प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 1 अप्रैल 2022 की सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट पर हो रही है और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति 2 अप्रैल 2022 की सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट पर होगी और इसी दिन नव विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी की भी शुरुआत हो जाएगी।
दोस्तों, इस दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके गुड़ी को सजाया जाता है। इसके लिए एक बांस लेकर ऊपर चांदी, तांबे या पीतल का कलश उल्टा करके रखा जाता है और केसरिया रंग या रेशम के कपड़े से इसे सजाया जाता है। इसके बाद गुड़ी को गाठी, नीम की पत्तियों, आम के डंठल और लाल फूलों से सजाया जाता है और गुड़ी को किसी ऊंचे स्थान पर लगाया जाता है ताकि उसे दूर से भी देखा जा सके। लोग इस दिन घरों की सफाई, गांव में गोबर से घर की लिपाई भी की जाती है। इस दिन अरुणोदय काल के समय अभ्यंग स्नान अवश्य करना चाहिए। सूर्योदय के तुरंत बाद गुड़ी की पूजा का विधान है और चटक रंगों से रंगोली बनाने के साथ ही फूलों से घर को भी सजाया जाता है। इस दिन आमतौर पर मराठी महिलाएं नौ गज लंबी साड़ी पहनती हैं और पुरुष केसरिया या लाल रंग की पगड़ी के साथ कुर्ता पैजामा या धोती कुर्ता पहनते हैं। इस दिन नौ वर्ष का भविष्य फल सुनने सुनाने की भी परंपरा है। गुड़ी पड़वा पर श्रीखंड, पूरन पोली, खीर आदि बनाई जाती है। शाम के समय लोग लेजिम नामक पारंपरिक नृत्य भी करते हैं। दोस्तों, मान्यता है कि गुड़ी लगाने से घर में समृद्धि आती है। भारत में गुड़ी पड़वा की लोकप्रियता का कारण इस पर्व से जुड़ी कथाओं से भी समझा जा सकता है। सतयुग में दक्षिण भारत में राजा बलि का शासन था। जब भगवान श्री राम को पता चला कि लंकापति रावण ने माता सीता का हरण कर लिया है, तो उनकी तलाश करते हुए जब वे दक्षिण भारत पहुँचे तो यहाँ उनकी मुलाकात सुग्रीव से हुई। सुग्रीव ने श्री राम को बाली के कुशासन से अवगत करवाते हुए उनकी सहायता करने में अपनी असमर्थता जाहिर की। इसके बाद भगवान श्री राम ने बाली का वध कर दक्षिण भारत के लोगों को उसके आतंक से मुक्त करवाया। मान्यता है कि चैत्र शुक्ल प्रतिपदा का ही वो दिन था। इसी कारण इसी दिन गुड़ी यानी विजय पताका फहराई जाती है। एक और प्राचीन कथा शालिवाहन के साथ भी जुड़ी हुई है। उन्होंने मिट्टी की सेना बनाकर उसमें प्राण फूंक दिए और दुश्मनों को पराजित किया। इसी दिन शालिवाहन शक का आरंभ भी मनाया जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।